Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आज हम लोग कर्नॉग मैप देखने वाले हैं, कर्नॉग मैप के रूल्स देखने वाले हैं। कर्नॉग मैप को एज ए शॉर्ट हम लोग k map भी बोलते हैं, ठीक है। कर्नॉग मैप के काफ़ी सारे पार्ट्स होते हैं, 2 वेरिएबल k map, 3 variable k map, 4 variable k map, 5 variable k map और max to max 6 variable k map तक ये जाता है। तो इस लेक्चर में हम लोग बेसिकली ये सब देखने वाले हैं और जो न्यूमेरिकल पोर्शन है, कैसे 2 वेरिएबल k map बनाया जाता है, कैसे 3 वेरिएबल k map बनाया जाता है, इसके तुरंत आने वाले लेक्चर में हम लोग उसको भी देख लेंगे। Hello everyone, I am Md Irfan, you are watching Virtual Gyans. Let's Karnaugh map क्या होता है? The Karnaugh map also known as K, also known as the K map, Karnaugh map को हम लोग k map भी पढ़ते हैं, is a method to simplify Boolean algebra expression. इससे हम लोग बूलियन अलजेब्रा एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करते हैं। जैसे सपोज कीजिए एक एक्सप्रेशन है y is equal to A B plus B A plus C D A, इस टाइप का एक्सप्रेशन है, तो इसको शॉर्ट कर देता है Karnaugh map. The Karnaugh map reduces the need for extensive calculation by taking advantage of human pattern recognition capability. Karnaugh map से हम लोग क्या कर सकते हैं, कैलकुलेशन को इजी कर सकते हैं। जो इंसान कैलकुलेशन करता है कोई भी पैटर्न, तो इसमें हम लोग जनरली क्या बनाते हैं, पैटर्न बनाते हैं, 4 का पैटर्न, 2 का पैटर्न, 1 का पैटर्न, ठीक है, और इसके बाद इजी कर देते हैं। Now the required Boolean result are transferred from a truth table onto a two-dimensional grid where the cells are ordered in a gray code and each cell position represent one combination of input condition while each cell value represent the corresponding output value. Optimal group of IS और OS are identified. इसका कहने का मतलब ये है कि हम लोग अभी तक क्या बना रहे थे, ट्रूथ टेबल बना रहे थे, लेकिन अब हम लोग क्या बनाएंगे, टू टू डी सेल बनाएंगे जिसमें हम लोग एलिमेंट को डालेंगे। Now the terms can be used to write minimal Boolean expression representing the required logic. उसको हम लोग सबसे मिनिमल तरीके से लिख देंगे तो जो एक्सप्रेशन मिलेगा वही रिक्वायर्ड बुलियन एक्सप्रेशन होगा। Now Karnaugh map rules for simplification. अब हम लोग को इसके बाद k map in 2 variable, 3 variable ये सब पढ़ना है, तो उससे पहले हम लोग सिंप्लीफिकेशन रूल्स पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम लोग जाएंगे उसमें। First one is group may not include any cell containing a zero. एक ग्रुप अगर बनाएंगे तो उसमें जीरो नहीं होना चाहिए, सिंपली इसका कहने का मतलब ये है। पहले कॉलम में देख सकते हैं 0 और 1 है तो वो जो ग्रुप बनाया वो रॉन्ग है, और जो 1 1 का ग्रुप बनाया वो सही है। ना दूसरा है group Groups may be horizontal और vertical but not diagonal. Group जो होता है हॉरिजॉन्टली लिख सकते हैं, वर्टिकली बना सकते हैं, लेकिन डायगनली नहीं बना सकते। पहले फिगर में आप देख सकते हैं डायगनली बना हुआ है, मतलब वो नहीं लेंगे, और दूसरे फिगर में ग्रुप हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली बना है उसको हम लोग ले सकते हैं। Now the third one is group must contain 1 2 4 8 और इन जनरल 2 का पावर एन सेल। मतलब ग्रुप 1 का होना चाहिए, 2 का होना चाहिए, 4 का होना चाहिए, या फिर 8 का होना चाहिए, या फिर जनरल 2 का पावर एन होना चाहिए। मतलब अगर आप एन की वैल्यू 0 डालेंगे तो 1 आएगा, मतलब 1 का बन गया। 2 का पावर 1 डालेंगे तो 2 आएगा, 2 का बन गया। 2 का पावर 2 डालेंगे तो 4 आएगा, 4 का बन गया। 2 का पावर 3 डालेंगे तो 8 आ गया, 8 का बन सकता है ग्रुप, ठीक है। तो पहला आप देख सकते हैं 2 का ग्रुप बना है, राइट है। दूसरा 3 का ग्रुप बना है, ये रॉन्ग है। चौथा 4 का ग्रुप बना है, ये भी राइट है। और पांचवा 8 का ग्रुप तो बना है लेकिन 3 0 इंक्लूड किया गया है, इस वजह से ये भी रॉन्ग है। Now the fourth property is each group should be as large as possible. मतलब आप कोई भी ग्रुप बनाए तो जितना बड़ा से बड़ा ग्रुप बन सकता है वही लेना चाहिए। जैसे आप दूसरे फिगर में देख पा रहे हैं 1 1 एक ग्रुप बनाया, फिर 1 1 एक और ग्रुप और 1 1 एक और ग्रुप, टोटल 3 ग्रुप। ग्रुपिंग तो सही हुआ है लेकिन ये रॉन्ग इसलिए है क्योंकि हम लोग इसको 4 के ग्रुप में और 4 के ग्रुप में, मतलब 2 4 के ग्रुप में बना सकते हैं। इससे हमारा जो एक्सप्रेशन होता है काफ़ी रिड्यूस्ड मिलता है, ठीक है। Now the fifth one is each cell containing a 1 must be in at least one group. मतलब अगर कोई 1 अकेला है तो उसको एक ग्रुप में हम लोग रख सकते हैं, लेकिन आप इस फिगर में देख सकते हैं कि 1 जो है अकेला नहीं है, तो थोड़ा सा इस फिगर में गलती है। एक 1 1 का ग्रुप तो बना हुआ है लेकिन एक और 1 1 का ग्रुप बड़ा वाला बनेगा, ठीक है, छोटा वाला नहीं बनेगा। Now groups में ओवरलैप, ग्रुप ओवरलैप कर सकती है। जैसे यहाँ पे आप दो ग्रुप देख पा रहे हैं, पहला ग्रुप 4 का बना है और दूसरा ग्रुप भी 4 का बना है, लेकिन दोनों क्या हुआ, ओवरलैप हो गया है। क्यों ओवरलैप मैंने करवाया? क्योंकि मुझे बड़ा से बड़ा ग्रुप मिल सके। जबकि दूसरा फिगर में देख रहे हैं 3 ग्रुप दो दो का बना है, लेकिन वो गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि मैं जब बड़ा ग्रुप बना सकता हूं तो छोटा ग्रुप क्यों बनाऊं। Now the seventh property is group में wrap around the table. Group जो होते हैं टेबल में रैप कर सकती हैं। जैसे, जैसे ये दोनों जो एलिमेंट है ये दोनों के साथ कंबाइन हो सकता है और 4 का ग्रुप बना सकता है, ठीक है, इसमें कोई भी गलती नहीं है। Now the eighth property is there should be a few group as possible as long as this does not contradict any of the previous rule. मतलब जितना बड़ा से बड़ा ग्रुप बन सकता है उतना बड़ा से बड़ा ग्रुप बनाया जाता है। ना अब हम लोग कर लेते हैं summarise. No zero allowed, zero allowed नहीं होता है। नो डायगोनल्स, डायगोनल में भी नहीं होता है। Only power of 2 Number of cells in each group. जो एक ग्रुप बनता है वो 2 का पावर एन के फॉर्म में ही होना चाहिए। Group should be as large as possible, जितना बड़ा ग्रुप बन सके उतना बड़ा बनाना चाहिए। Every one must be in at least one group. एक अगर मतलब आपके पास कोई भी वन है तो वो एक ग्रुप में होना ही चाहिए, उसको छोड़ा नहीं जाता है। ओवरलैपिंग अलाउड, ओवरलैपिंग अलाउ होता है। रैप अराउंड अलाउड, रैपिंग भी अलाउ होता है। Fewest number of group possible, और जितना, जितना कम से कम ग्रुप हम लोग बना सकते हैं उतना कम से कम ग्रुप बनाया जाता है। नाउ नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग 2 वेरिएबल k map, 3 variable k map, 4 variable k map, don't care condition, ये चारों टॉपिक हम लोग देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसा ही वीडियो अपने चैनल पे लाता रहता हूँ। और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक JAI HIND, VANDE MATARAM।